नमस्कार दोस्तों, Kanak Jivan चैनल में आपका स्वागत है। आज हम एक मछली पर ब्लॉग लेकर के आए हैं। मछली हमारे जीवन में किस प्रकार उपयोगी है, वास्तुशास्त्र के अनुसार मछलियों का पालन करना क्या फ़ायदेमंद है या नुकसानदायक है। यह धरती जब से शुरू हुई तब से जीवों में मछलियों का वर्णन मिलता है। इस तरह से जलीय जी, जलीय जीव में सबसे शुभ माने जा, मानी जाने वाली मछली को कौन नहीं जानता और मछली से कौन परिचित नहीं है। अब वैसे मछली का व्यवसाय करने वाले लोग, मछली का पालन करने वाले लोग लाखों रुपया कमा करके धन का उपार्जन कर रहे हैं। लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार हिंदू धर्म में या किसी भी धर्म में मछलियों का क्या प्रावधान है, आज उस पर हम बातें करेंगे। जी हाँ दोस्तों, मछली पालन या घर में फिश टैंक में मछली को रखना कितना शुभ माना जाता है और कितना शुभ है, इस पर हम विचार करेंगे। कुछ विचारणीय तथ्य हैं, उस तथ्य पर ध्यान देना अति आवश्यक है। जी हाँ, तो मैं बता रहा हूँ कि मछली वैसे लक्ष्मी जी का रूप मानी जाती हैं, मछली शुभ मानी जाती हैं, तभी तो शादी विवाह के उत्सव में शादी विवाह जब संपन्न होता है तो जीवित मछली खाने का प्रावधान है, या श्राद्ध कर्म बीतने के बाद भी जीवित मछली खाने का प्रावधान है। वैसे माना जाता है कि फिश टैंक में घर में मछलियाँ रखने पर सकारात्मक ऊर्जा का वास होता है और नकारात्मक ऊर्जा घर से बाहर जाती है। कोई भी व्यक्ति अगर आपके बारे में नकारात्मक सोचता है, कुदृष्टि रखता है, तो उसकी दृष्टि मछलियों पर पड़ती है और कुदृष्टि खत्म हो जाती है। वैसे यह भी माना जाता है कि शुरू से ही मछलियाँ मनुष्य की दोस्त रही हैं। मछलियों को फिश टैंक में रखते हैं, अगर किसी कारणवश मछलियाँ मर जाती हैं तो समझिए कि आप कर आपके घर पर कोई बहुत बड़ा संकट टल चुका है। तो इस तरह से मछलियों के बारे में बहुत सारी पौराणिक बातें हैं जो मैं आपको Kanak Jivan चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूँ। मछली पालन मछली पालकों के लिए शुभ का संकेत है, धन उपार्जन का एक बहुत बड़ा माध्यम है। कम लागत में मछली पालन करके अपने परिवार का भरण पोषण एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य है। इस तरह से मछली पालन, मछली आप टैंक में भी पाल सकते हैं और इसके शुभ और अशुभ फल का फल भी आप ले सकते हैं। वैसे वास्तुशास्त्र के अनुसार एक टैंक में कम से कम नौ मछलियों को रखना ज़रूरी और शुभ माना जाता है। वह आपके घर के लिए, आपके परिवार के लिए, आपके लिए शुभ माना गया है। तो मछली पालन अगर घर में टैंक में आप करते हैं तो कम से कम नौ मछलियों का पालन आप ज़रूर करेंगे। उसको रोज़ पानी बदलना, रोज़ भोजन देना आपका एक कार्य होना चाहिए। ऐसे कहा गया है कि मछलियाँ जीवित हों तो कोई भी व्यक्ति आता है या आप घर से काम, घर में काम करने के बाद आते हैं, थकान महसूस होती है तो जीवित मछलियों को देख करके आप में एक नई ऊर्जा का प्रवाह होता है और सकारात्मक ऊर्जा आप में भर जाती है। वैसे यह भी कहा गया है कि घर में कलह कलह दूर होता है मछलियों को, जिंदा मछलियों को देखने से। इस दृष्टिकोण से भी आप वाटर टैंक में, फिश टैंक में मछली का पालन कर सकते हैं। दोस्तों, यह मछलियों पर महत्वपूर्ण कुछ बातें थीं जो Kanak Jivan चैनल के माध्यम से मैंने आपके पास रखा। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसको लाइक करेंगे, शेयर करेंगे। अगर इस चैनल पर आप नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।